हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS हिंदी में। मेरा नाम है Atul Jain. एनसीईआरटी सीरीज में हमारे अगले चैप्टर पे कक्षा 10 का जो हमारा अध्याय 2 है उसको आज हम शुरू करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, UPSC में इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स की बेसिक समझ जो है उसका विकास करने में इसका बड़ा योगदान होता है, ये काफी बड़ी भूमिका अदा करता है। तो आज इस चैप्टर को हम जल्दी से समझना शुरू करेंगे। बहुत सरल है, बहुत आसान है, आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा। और इस चैप्टर का नाम है अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, यानी कि जिसको हम कहते हैं sectors of economy. इसको हम जल्दी से समझेंगे। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं। चर्चा के पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है, प्रतिज्ञा प्लस बैच, 19 तारीख सुबह 8 बजे से शुरू हो रहा है। 10 साल हो गए हैं StudyIQ के लिए। इसके लिए आपको डबल वैलिडिटी की सुविधा मिलेगी, यानी कि अगर आप हमारा ये वाला कोर्स लेते हैं जो आमतौर पर 1.5 साल के लिए वैलिड होता है, तो ये इस बार जो है आपको 3 साल के लिए मिलेगा। AJLIVE कोड लगा के 21,500 में आप इससे जुड़ सकते हैं। आप में से अधिकांश लोग शायद बिगिनर होंगे, आप एनसीईआरटी के लेक्चर्स देख रहे हैं तो, तो आपके लिए ये वाली ऑफरिंग ज्यादा काम की हो सकती है। 2026 और 2027 में आप में से जो एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए हमारे लॉन्ग टर्म बैच हैं। AJLIVE कोड लगाएंगे तो 2026 वाला कोर्स जो है वो आपको कितने में मिल जाएगा? 2026 वाला कोर्स जो है वो आपको मिल जाएगा 29,000 में, और 2027 वाला कोर्स जो है वो आपको मिल जाएगा 35,000 में। याद रखिए 26 वाला कोर्स जो है वो 4 वर्ष तक वैलिड रहेगा, 27 वाला कोर्स जो है वो 5 वर्ष तक वैलिड रहेगा। तो आप जो कोर्स चाहें इनमें से वो आप AJLIVE कोड लगा के जुड़ सकते हैं। याद रखिए ये डबल वैलिडिटी जो आपको मिल रही है खाली 15 तारीख तक मिलेगी। लॉन्ग टर्म बैच 16 तारीख को सुबह 8 बजे से शुरू हो जाएगा, तो देर मत कीजिए। 13 तारीख आज हो गई है, आप जुड़ जाइए और लेट करेंगे तो मिस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। चलिए साहब, अब शुरू करते हैं हमारी चर्चा एनसीईआरटी की कक्षा 10 के अध्याय 2 पर। बड़ा इंपॉर्टेंट अध्याय है, इसका नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। देखिए, अर्थव्यवस्था को एक विषय के तौर पे आप जब पढ़ना शुरू करते हैं, या अर्थव्यवस्था क्या, कोई भी विषय जब आप एक विषय के तौर पे उसको पढ़ना शुरू करते हैं, आप मानव शरीर को ही ले लीजिए। भाई मानव शरीर जो है वो है तो पूरा एक इकाई ना। भाई आपको अगर कहीं पर भी चोट लगती है तो आपका पूरा शरीर उससे प्रभावित हो सकता है, लेकिन अध्ययन के लिए आपको उसको अलग-अलग तंत्रों में तोड़ना पड़ता है। आप पाचन तंत्र अलग पढ़ते हैं, श्वसन तंत्र अलग पढ़ते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम अलग पढ़ते हैं, वगैरह वगैरह, आप ये सब चीजें पढ़ते हैं। ऐसे ही इकोनॉमिक्स को भी, अर्थव्यवस्था को भी जब हम पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, तो उसके हमें कुछ विभाजन करने पड़ते हैं।
कई बार यह विभाजन प्राकृतिक नहीं होते, कई बार यह विभाजन ऐसा लगता है कि जबरदस्ती किए गए हैं, कई बार हमको समझ में नहीं आता, कोई कोई गतिविधि ऐसी होती है जो किसी भी क्षेत्र में आ सकती है, लेकिन उसका हम तब भी विभाजन करने की कोशिश करते हैं ताकि हमारे को हमारे पढ़ने की प्रक्रिया में हमारा जो एनालिसिस है उसमें हमको सहयोग मिले, हमारा एनालिसिस जो है वो हम ठीक से कर पाएं, इसके लिए हम ये काम करते हैं। ठीक है, तो अब इसमें आप क्या करते हैं, आमतौर पे हम क्या करते हैं, कुछ विभिन्न मानदंडों के हिसाब से हम अर्थव्यवस्था का जो है वर्गीकरण करते हैं और इन्हीं मानदंडों को हम क्षेत्रक कहते हैं। ठीक है, तो अब इसमें अगर हम बात करें, एक बार मैं यहां पे लिख भी देता हूं, मेरे ख्याल से आज लेक्चर 14 है, लेक्चर नंबर मेरे को याद नहीं रहते, ये बड़ी दिक्कत है। मेरे ख्याल से आज लेक्चर 14 है, दोबारा कितना खराब से लिखा गया है, दोबारा लिख देता हूं। लेक्चर 14 जो है, इसमें हम क्या करते हैं, तो अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक जो हैं वो क्या हैं, बेसिकली अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण है। और ये वर्गीकरण क्यों किया गया है, अध्ययन की सुविधा के लिए, बेसिकली अध्ययन और एनालिसिस की सुविधा के लिए, कि आप जो है जब भी अर्थव्यवस्था का अध्ययन करेंगे, जब भी अर्थव्यवस्था का एनालिसिस करेंगे, तो उसकी सुविधा के लिए आप जो है इसका इस प्रकार से वर्गीकरण करने की कोशिश करते हैं। आ, कोई जरूरी नहीं है, जैसा आपको मैंने बताया, कोई ऐसा बहुत वैज्ञानिक नहीं है, कोई ऐसा परफेक्ट डिवीजन भी ये नहीं है, तो यह अध्ययन की सुविधा के लिए हम ऐसा करते हैं। तो अर्थव्यवस्था के जो क्षेत्रक हैं, इन क्षेत्रकों में सबसे पहला क्षेत्रक जो माना जाता है वो होता है प्राथमिक। ठीक है, सबसे पहला जो हमारा क्षेत्रक है वो है प्राथमिक। तो इस पर देखते हैं कि आपकी किताब क्या कहती है, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा। प्राकृतिक संसाधनों के प्रत्यक्ष उपयोग पर आधारित अनेक गतिविधियां हैं, जैसे कपास की खेती, ये एक मौसमी फसल है। कपास के पौधों की वृद्धि के लिए हम मुख्यतः, ना कि पूर्णतया, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, यह आने वाले सवालों में UPSC का सवाल हो सकता है। हम इस किसी भी खेती के लिए मुख्यतः प्राकृतिक कारकों पर निर्भर हैं, तो इसीलिए यह एक प्राकृतिक उत्पाद है। जैसे डेयरी उत्पादन में आप पशुओं की जैविक प्रक्रिया, चारा इत्यादि की उपलब्धता पर, पर निर्भर हैं। दूध भी एक प्राकृतिक उत्पाद है, खनिज और अयस्क प्राकृतिक उत्पाद हैं। तो बेसिकली आइडिया क्या है बेटा, कि कोई भी ऐसा पदार्थ, कोई भी ऐसा तत्व जिसको आप प्रकृति से निकाल रहे हो, जिसका दो, जिसके लिए, जिसको बनाने के लिए आप प्रकृति का दोहन कर रहे हो, वो क्या कहलाता है, कहलाता है प्राइमरी सेक्टर या फिर प्राथमिक क्षेत्रक। यहां पे कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है, वो याद रखिए। तो पहला बिंदु तो आपको जो मैंने बताया, जो आप क्या कर रहे हो, अपने संसाधन को आप कहां से प्राप्त कर रहे हो, प्रकृति से।
संसाधन को प्रकृति से प्राप्त जहां पर आप कर रहे हो, ठीक है, तो यह आपका क्या कहलाता है? यह आपका प्राथमिक क्षेत्रक कहलाता है। ठीक है, अब यहां पर यह याद रखिए, देखिए इसमें क्या होता है, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए कृषि ही है, अब कोई व्यक्ति कहे लेकिन सर मान लीजिए अगर मैं बीटी क्रॉप उगा रहा हूं तो, जैसे बायो, जो आजकल क्या होता है बायोलॉजिकली जो क्रॉप मॉडिफाई हो जाती है वो वाली क्रॉप उगा रहा हूं तो, तो बीज तो फिर मेरे प्राकृतिक नहीं है, बीज तो मैंने लैब में बनाए, बात सही है, तो क्या वो प्राथमिक मानी जाएगी? वो तब भी प्राथमिक मानी जाएगी। याद रखिए, इसीलिए आपकी किताब में लिखा है कि जो संसाधन है वो पूर्णतया नहीं, देखो पूर्णतया प्राकृतिक तरीके से तो यार कुछ भी नहीं मिल सकता ना, मतलब पूर्णतया प्राकृतिक तरीके से तो आप यही मान लो कि सड़क पे कोई पशु भाग रहा है, आप उसको कतई पत्थर से उठा के मार के उसका कच्चा मांस खा जाओ, यह है पूर्णतया प्राकृतिक। वरना अगर आप मान लो कोई भी काम, आप खनिज निकालने गए, आपको जेसीबी मशीन लगेगी, ये कैसे प्राकृतिक है? वो तो प्राकृतिक नहीं है। आपने फसल उगाई, फसल के लिए आपने कहीं से ट्यूबवेल से पानी निकाला, वो प्राकृतिक नहीं है। आपने दवाओं का छिड़काव किया, वो प्राकृतिक नहीं है। बात समझ रहे हो? तो ये याद रखिए, अपने दिमाग में ये विचार मत पालिए कि प्राथमिक क्षेत्रक वो है जहां पर सब कुछ प्रकृति से आ रहा है। नहीं, ऐसा कोई विचार नहीं है, ये तो संभव भी नहीं है यार। प्रैक्टिकली सोचो ना, ऐसा हो सकता है क्या कि सब कुछ प्रकृति से आ जाए? भैया ऐसा कौन सा तरीका है यार, कोई तरीका नहीं है ऐसा तो। तो सब कुछ प्रकृति से आना बड़ा मुश्किल है, पूर्णतया नहीं, लेकिन मुख्यतः कि आप जो संसाधनों का प्रयोग कर रहे हो, जो संसाधन आप उगा रहे हो, प्राप्त कर रहे हो, वो मुख्यतः कहां से आ रहे हैं? प्रकृति से आ रहे हैं। यह मुख्यतः शब्द जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। पूर्णतः प्राकृतिक के चक्कर में पड़ोगे तो हमेशा कुछ भी, तो, तो फिर कुछ भी प्राथमिक सेक्टर नहीं बचेगा। यह बात समझ में आ गई? पूरी तरह से प्राथमिक तो अब शिकार भी करने जा रहे हो आप पशुओं का, बाबा कुछ तीर कमान लेके जाओगे, वो तो आपने बनाए होंगे, वो तो प्रकृति में नहीं मिले आपको, है ना? बात समझ रहे हो कि नहीं? तो आप ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो पूरी तरह से प्राकृतिक कुछ नहीं होता, जिसमें मुख्यतः आप जो है प्रकृति का दोहन ही कर रहे हो। ये जो प्रक्रिया है ये कहलाती है प्राथमिक प्रक्रिया। सबसे क्लासिक एग्जाम्पल है कृषि। भाई सबसे क्लासिक एग्जाम्पल तो कृषि ही है। कृषि में आप क्या करते हो, आप फसल को उगा रहे हो, जमीन से उग रही है, तो प्रकृति आपको यह चीज दे रही है और आप उस चीज का दोहन कर रहे हो, आप उस चीज का प्रयोग कर रहे हो, उस चीज का उत्पादन कर रहे हो। तो यह आपका आमतौर पे सबसे क्लासिक एग्जाम्पल कृषि है। खनन है, आप माइनिंग कर रहे हो, खनिज पदार्थ निकाल रहे हो, प्रकृति में है, आप उनका आविष्कार तो कर नहीं रहे, प्रकृति में पड़े हुए थे, जमीन के नीचे दबे हुए, आपने खोद के निकाल लिए, ठीक है। तो आपने क्या किया, प्राकृतिक संसाधन को आपने प्राप्त कर लिया, ठीक है। तीसरा क्या इसमें और हो सकता है, डेयरी, जैसा आपकी किताब में ही दिया हुआ है, डेयरी फार्मिंग, कि भाई मधुमक्खी पालन, कि भाई डेयरी फार्मिंग क्या है, आपने पशु पाले, उनको चारा वारा खाया उन्होंने, उन्होंने दूध दिया, बात सही है। आपने मधुमक्खी पालन, मधुमक्खियाँ आपने पाली, उन्होंने शहद बनाया, वो शहद आपने ले लिया। तो ये क्या है, आप जो प्राकृतिक प्रक्रियाएँ हैं, आप अपनी उत्पादन को उस पर ही निर्भर रख रहे हो, यह आपका कहलाता है प्राथमिक क्षेत्रक। यहां पर कीवर्ड मैं बार बार कह रहा हूं, ये गलती कोई नहीं करके आएगा एग्जाम में, ठीक है। कीवर्ड क्या है, पूर्णतः नहीं मुख्यतः, ये कीवर्ड है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पूर्णतः प्राकृतिक ढूँढने जाओगे कुछ नहीं मिलेगा। बात समझ में आ गई? चलिए साहब आगे बढ़े, देखें आपकी पुस्तक में क्या लिखा है। यही छोटे छोटे पॉइंट्स हैं बेटा जहाँ लोग गलती करके आते हैं। अच्छा, सवाल यह आता है कि इसको हम प्राथमिक क्यों कहते हैं भाई, इसे प्राथमिक क्यों कहा जाता है? क्योंकि आगे के चरणों में होने वाले सभी गतिविधियों में इसका प्रयोग होता है। अब जैसे मान लो अगर आप कोई उत्पाद, मैं जैसे मान लो कोई ये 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 टी शर्ट बनाने की मैंने कंपनी खोली, मैंने एक फैक्ट्री खोली जिसपे ये टी शर्ट बनती है, ये टी शर्ट मैंने कैसे बनाई होगी? तो प्राथमिक क्षेत्रक जो है उसका जो प्रोडक्ट था, जो उसका उत्पाद था, वो अब इस टी शर्ट को बनाने में कच्चे माल की तरह यूज होगा कि नहीं होगा? भाई किसी ने कॉटन कपास उगाया होगा, कपास, रेशम, जिस भी तरह का कपड़ा है, मुझे कपड़ों के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं, मेरे ख्याल से कॉटन होगा, ये ये कपास होगा। तो किसी ने अपने खेत में कपास उगाया होगा, वो कपास मैंने लिया, उस कपास का मैंने कच्चे माल की तरह प्रयोग किया और उसके बाद मैंने ये शर्ट बनाई। भाई ऐसी तो बनती है शर्ट, और कैसे बनती है? तो प्राथमिक, इसको हम जो प्रकृति से दोहन करते हैं, इसको हम प्राथमिक क्षेत्रक बेटा इसलिए भी कहते हैं क्योंकि यहां का जो भी उत्पादन होता है वो आने वाले क्षेत्रकों में, वो आगामी आगामी क्षेत्रकों में कच्चे माल की तरह यूज होता है। वो क्या होता है? आगामी क्षेत्रकों का कच्चा माल होता है। क्लियर है? इसमें तो कोई डाउट नहीं है भाई, इसमें तो कोई समस्या नहीं है कि आगामी क्षेत्रक हमारे जो भी हैं उनके कच्चे माल की तरह यह प्रयोग होता है, इसमें तो कोई संदेह नहीं होना चाहिए। भाई आप शर्ट बना रहे हो, या फिर मान लो आप कोई जैम बनाने की कंपनी खोल रखी है आपने, तो जैम के लिए क्या आपको फल चाहिए? फल तो खेतों में उगे होंगे, कहीं पर बागों में उगे होंगे, प्रकृति से आए होंगे। हर चीज का सोर्स आप कहीं ना कहीं से ढूंढ कर प्रकृति पर लेकर जा सकते हो, इसीलिए इसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है।
अब आते हैं द्वितीय क्षेत्रक पर। द्वितीय क्षेत्रक क्या होता है, जिसको हम अपनी सिंपल भाषा में कहते हैं कारखाने। कारखाने क्या होते हैं? फैक्ट्रियां, जहां पर चीजों का उत्पादन होता है, जिसको हम कहते हैं विनिर्माण क्षेत्र। आइए किताब में देखते हैं क्या लिखा है। द्वितीय क्षेत्र की गतिविधियों के अंतर्गत प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के जरिए अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है। यह प्राथमिक क्षेत्र के बाद अगला कदम है। यहां वस्तुएं सीधे प्रकृति से उत्पादित नहीं होती बल्कि निर्मित की जाती हैं, इसलिए विनिर्माण की प्रक्रिया अपरिहार्य है। यह किसी कारखाना, कार्यशाला, घर में हो सकती है। कपास से जैसे आपने कपड़ा बनाया, गन्ने से आपने चीनी या गुड़ बनाया, मिट्टी से आपने ईंटें बनाई, ठीक है। तो ये जो है इसको औद्योगिक क्षेत्र भी कहते हैं। तो आपका द्वितीय क्षेत्र क्या है भाई? सेकेंडरी सेक्टर क्या है? द्वितीय क्षेत्र क्या है? जहां पर आप क्या करते हो, प्राथमिक क्षेत्र के उत्पाद का स्वरूप बदलते हो। प्राकृतिक क्षेत्र के उत्पाद का आप स्वरूप बदलते हो, ठीक है। इसको हम विनिर्माण सेक्टर भी कहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग भी कहते हैं कि आपने कारखाना लगा लिया भाई, जैसे आपका कोई भी उद्योग, ठीक है, इसमें कोई, इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं, कोई भी उद्योग धंधे, उद्योग इसका क्लासिक एग्जाम्पल है कि आपने क्या किया, जैसे आपको एग्जाम्पल दिया, अभी आपको एग्जाम्पल दिया कि भाई आपने कॉटन बनाया, कॉटन उगा आपने और उस कॉटन से किसी ने धागे बना के शर्ट बना दी जो मैंने पहन रखी है। तो ये क्या हुआ, मेरी शर्ट को बनाना एक द्वितीयक प्रणाली थी, एक द्वितीयक प्रक्रिया थी। कच्चे माल की तरह क्या यूज हुआ, जो प्राथमिक क्षेत्र में उगा था, जो प्रकृति से हमको मिला था वो कच्चा माल था। मेरी शर्ट जो किसी ने बनाई ये द्वितीय क्षेत्र हुआ। ये बात समझ में आ गई। आपने क्या किया, चीनी से आपने, माफ कीजिएगा, गन्ना उगा खेतों में, उससे आपने चीनी बना ली, गुड़ बना लिया। बात समझ में आ गई। मिट्टी थी, मिट्टी की आपने ईंटें बना के बिल्डिंग बना दी। तो ये क्या है, द्वितीय क्षेत्र हो गया। सिंपल, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो यहां पर क्या है, आप चीजों को बनाते हो, आप प्रकृति से प्राप्त नहीं करते। प्रकृति से प्राप्त चीजों में का प्रयोग करके आप कुछ नया बनाते हो, कुछ अलग बनाते हो। तो आप अपने कमरे में जहां पर बैठे हैं, अपने चारों तरफ अगर आप नजर घुमाएंगे तो आप पाएंगे कि लगभग जितनी चीजें आप ढूंढ पा रहे हैं, जितनी चीजें आप देख पा रहे हैं, वो सारी की सारी, मतलब मैं सारी तो नहीं कहूंगा, लेकिन लगभग सारी की सारी द्वितीय क्षेत्र से आती हैं। जैसे मैं अपने आसपास देखूं तो मेरे पास ये पानी का ग्लास है, इसमें जो ग्लास है, पानी भले ही प्राकृतिक है, लेकिन ग्लास जो है ये द्वितीय क्षेत्र है। मेरे पास एक ये बॉटल है पानी की, ये द्वितीय क्षेत्र है। मेरे पास ये एक नोटबुक है भाई, ये द्वितीय क्षेत्र है। कागज के लिए पेड़ पौधे जरूर उगे होंगे कहीं पर, लेकिन ये उसके बाद जो है ये आगे जाके किसी फैक्ट्री में बना होगा। बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? तो जो भी चीजें आपके आसपास आपको दिख रही हैं अपने कमरे में, आमतौर पे वो सारी की सारी किसी ना किसी द्वितीय क्षेत्र से ही बनी होती हैं। जो आपका फैक्ट्री वगैरह में जो आपका उत्पादन होता है, मैन्युफैक्चरिंग जो होती है, उसको हम कहते हैं द्वितीय क्षेत्रक। समझ में आ गया? सबसे सिंपल है।
आगे बढ़ते हैं, तृतीय क्षेत्रक पर जाते हैं। तृतीय क्षेत्रक क्या है पहले आपकी किताब में पढ़ेंगे, फिर मैं आपको समझा दूंगा। टर्शरी सेक्टर, सर्विस सेक्टर भी जिसको कहते हैं, यह क्या होता है भाई? प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रक से अलग आर्थिक गतिविधियों की एक तीसरी कोटि भी है जो तृतीय क्षेत्रक के अंतर्गत आती है और उपयुक्त दो क्षेत्रकों से भिन्न है। ये गतिविधियां प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रक के विकास में मदद करती हैं। इसको पूरा पढ़ेंगे, उसके बाद देखेंगे। ये गतिविधियां स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती बल्कि उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग या मदद करती हैं। पूरी तरह से सत्य नहीं है, आगे कॉन्ट्राडिक्ट किया है इसने, आगे बताऊंगा आपको। तो ये प्रक्रिया में, उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग करती हैं। जैसे प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रक द्वारा उत्पादित वस्तुओं को थोक और खुदरा विक्रेताओं को बेचने के लिए ट्रकों और ट्रेनों द्वारा परिवहन करने की जरूरत पड़ती है, गोदामों में भंडारित करना पड़ता है, टेलीफोन से वार्तालाप करनी पड़ती है, बैंकों से कर्ज लेना पड़ता है। ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी तृतीयक हैं। चलिए आपको पहले समझा देता हूं इसमें तृतीयक क्षेत्र क्या है बेटा। ये बेसिकली ये है सेवा क्षेत्र। देखिए सेवा क्षेत्र क्या होता है? सेवा क्षेत्र वो होता है जिसको हम कहते हैं अमूर्त। ये क्या है? ये अमूर्त उत्पादन है। सेवा क्षेत्र क्या है? ये अमूर्त उत्पादन है। अमूर्त मतलब जिस चीज को आप छूकर महसूस नहीं कर सकते, उसको आप अपने हाथ में पकड़ नहीं सकते, यह कहलाती है सेवा क्षेत्र। उसका क्लासिक एग्जाम्पल है जो मैं अभी कर रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो मान लीजिए अगर अब मैं एक आर्थिक गतिविधि कर रहा हूं कि नहीं कर रहा, भाई ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये भी एक गतिविधि है, एक सेवा है, एक काम है जो मैं कर रहा हूं। तो भाई ये काम मैं कर रहा हूं, लेकिन क्या आप मेरे लेक्चर को ऐसे हाथ में पकड़ सकते हो जैसे मैंने इस बॉटल को हाथ में पकड़ा हुआ है? आप मेरे लेक्चर को ऐसे हाथ में तो पकड़ नहीं सकते, ये तो ज्ञान है। मैंने अपने विचार, अपना ज्ञान आपको दिया, आपको आपने स्वीकार कर लिया, आपने पढ़ लिया तो ठीक है, नहीं पढ़ा तो भी ठीक है, लेकिन आप समझ रहे हो कि नहीं? तो जो मैं आपको ऑफर कर रहा हूं वो क्या है? वो एक सेवा है, ये एक अमूर्त उत्पादन है, ये एक अमूर्त चीज है। मैंने पढ़ा दिया, ये मेरा ज्ञान है, मैंने आप तक पहुंचाया। बात समझ रहे हो कि नहीं? इस, इसका लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? इसको आप हाथ में पकड़ नहीं सकते कि भैया ये जो है ये अतुल सर का ज्ञान अब मेरे पास आ गया, आप ऐसे पकड़ नहीं सकते इसको। ये ज्ञान है, आपको मिल गया तो मिल गया, किसी को दिख थोड़ा ना रहा है ज्ञान कहां है। अब जैसे इंटरनेट है, आप जिस डिवाइस पर मेरा ये लेक्चर देख रहे हो उस पर डेफिनेटली इंटरनेट है, तभी आप देख पा रहे हो। मान लो आप मोबाइल फोन पे देख रहे हो, अपने मोबाइल फोन तो आप हाथ में पकड़ सकते हो, इंटरनेट को हाथ में पकड़ सकते हो क्या?
तो जबकि इंटरनेट के बिना तो अधूरा, या मोबाइल का सिग्नल है आपके पास, एयरटेल, वोडाफोन, क्या क्या है आजकल, जियो, जिसका भी आपके पास कनेक्शन है, आप उस कनेक्शन को हाथ में पकड़ सकते हो क्या? नहीं पकड़ सकते। तो ये क्या है, एक अमूर्त सेवा है। आपने ये टी शर्ट उगाई, ये टी शर्ट आपने पहले कपास उगाया प्राथमिक क्षेत्र, उससे ये टी शर्ट बनाई द्वितीय क्षेत्र। अब ये टी शर्ट तो मान लो कहीं जाके किसी फैक्ट्री में बनी, क्या मैंने ये टी शर्ट उस फैक्ट्री से खरीदी? मैंने तो फैक्ट्री से नहीं खरीदी। मेरे घर के पास जो दुकान है वहां तक ये टी शर्ट कैसे पहुंची? क्योंकि मैं फैक्ट्री तक तो नहीं जाता ना, उत्पादन फैक्ट्री में होता है, लेकिन क्या ग्राहक फैक्ट्री तक जाता है? नहीं जाता। ग्राहक कहां जाता है? ग्राहक तो पास की दुकान पे जाता है। तो पास की दुकान तक ये टी शर्ट कैसे पहुंची? परिवहन से पहुंची। परिवहन आप पकड़ सकते हो क्या? परिवहन को नहीं पकड़ सकते। परिवहन क्या है? अपने आप में एक सेवा है। परिवहन के बिना माल बिकेगा क्या? मार्केटिंग क्लासिक एग्जाम्पल है। आज का जमाना मार्केटिंग का जमाना है यार। StudyIQ हमारे अब इस कोर्स, इस क्लास की शुरुआत में मैंने आपको बताया अपने कोर्स के बारे में। क्लास के नीचे आपको एक टिकर चलता हुआ दिख रहा होगा निरंतर। ये क्या है? मैं आपको अपने कोर्सेज के बारे में बता रहा हूं, ठीक है। इस बात को समझिए कि अगर विज्ञापन ना आए आपके टेलीविजन पे, आपके अखबारों में, आपके यूट्यूब लेक्चर्स में जो मैं आपको बता रहा हूं, तो आपको प्रोडक्ट के बारे में पता कैसे चलेगा? अब ये मार्केटिंग या विज्ञापन को आप हाथ में पकड़ थोड़े ना सकते हो। ये भी क्या है? ये भी एक सेवा क्षेत्र है, तृतीय क्षेत्र है। तो कोई भी ऐसा क्षेत्र जो है जो आमतौर पे क्या करता है, ये अमूर्त उत्पादन करता है, वो कहलाता है सेवा क्षेत्र। वो तृतीय क्षेत्र में जाता है। आमतौर पे ये क्या करता है, प्राथमिक व द्वितीयक को सहयोग करता है। ये क्या करता है? प्राथमिक और द्वितीयक का सहयोग करता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, क्या कैसे कैसे दूरसंचार से, कि आप भाई एक फैक्ट्री चला रहे हो, मोबाइल फोन की जरूरत पड़ेगी कि नहीं चलेगी पड़ेगी फैक्ट्री चलाने में, कि भैया उत्पादन कितना करना है, कहां करना है, कहां पहुंचाना है, ऑर्डर आ रहे हैं नए, ये सारी चीजें तो फोन से ही होती हैं। आज की तारीख में आप इमेजिन भी कर सकते हो फोन के बिना बिजनेस चलाना, सोच ही नहीं सकते आज की तारीख में आप। पहले लोग पता नहीं कैसे बिजनेस करते थे। मैं तो कई बार इस बात को लेकर बड़ा हैरान रहता हूं कि आजकल मोबाइल फोन की, की ऐसी आदत है हम लोगों को कि मैं तो कई बार सोचता हूं कि पहले घरों में शादी ब्याह कैसे होते थे पता नहीं मोबाइल फोन के बिना। अब तो आप हर चीज फोन पे मैनेज कर लेते हो यार, घर में कोई इवेंट है तो बड़ा इवेंट है, लोग आ रहे हैं, फोन पे हो जाता है। पहले फोन नहीं थे तो पता नहीं यार लोग कैसे मैनेज करते थे, लेकिन अब तो बात सही है, दूरसंचार हो गया, ये अपने आप में आवश्यक है, इंटरनेट हो गया, परिवहन हो गया, भंडारण हो गया। भाई आपने कोई माल बनाया, आपने फसल उगाई, फसल को कोल्ड स्टोरेज में डालोगे तो कोल्ड स्टोरेज क्या है, एक सेवा है, तो ये भंडारण है। भंडारण भी अपने आप में जो है एक इंपॉर्टेंट सेवा है जो आप आमतौर पे तृतीय क्षेत्र के तौर पे आप प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र को प्रदान करते हो। यह बात क्लियर हो गई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है अभी। लेकिन यहां पे बात खत्म नहीं हुई, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहां पे तृतीयक की बात खत्म नहीं हुई, सेवा क्षेत्र में कुछ ऐसी अपरिहार्य सेवाएं भी हैं जो प्रत्यक्ष रूप से वस्तुओं के उत्पादन में सहायता नहीं करती। तो अभी तक मैंने आपको सेवा क्षेत्र जो बताया वो कैसे बताया कि जो प्राथमिक या द्वितीयक क्षेत्र का सहयोग कर रहा है, अब तक आपको ऐसे बताया, ये बात सही है। लेकिन कुछ सेवाएं ऐसी भी होती हैं जो ऐसा कोई सहयोग नहीं कर रही, उनका और किसी से कोई मतलब नहीं है, जिनका अपना स्वतंत्र अस्तित्व है। सेवा क्षेत्र में ऐसी भी सेवाएं हैं बेटा जिनका अपना खुद का स्वतंत्र अस्तित्व है। तो ऐसी कौन सी सेवाएं हैं? जैसे टीचर है, आपको पढ़ाकर मैं कौन सी खेती या कौन सी फैक्ट्री की मदद कर रहा हूं बताइए। आप यहां मेरे आगे आके बैठे हैं, भाई मैं कोई आपको और तो मेरे में कोई इंटरेस्ट नहीं है, बस मैं पढ़ा रहा हूं इसलिए आप मेरे को सुन रहे हो, और तो कोई कारण नहीं है। ऐसा कोई मैं शाहरुख खान तो हूं नहीं कि आपको मेरे को देखने में कोई इंटरेस्ट है। बात सही है कि नहीं है? तो भाई सीधी सीधी बात है, आपको मेरे से कुछ ज्ञान मिल रहा है, कुछ मैं पढ़ा रहा हूं जो आपको समझ में आएगा, आपको परीक्षा में लाभ मिलेगा, इसलिए आप कर रहे हो। तो टीचर के तौर पे मैं किसी फैक्ट्री की तो मदद नहीं कर रहा, मैं किसी खेत खलिहान उत्पादन की मदद नहीं कर रहा, यह अपने आप में स्वतंत्र उत्पादन है। जो मैं कर रहा हूं शिक्षा का उत्पादन, यह अपने आप में स्वतंत्र उत्पादन है। अब आप देखिए, अब आप जोड़ जोड़ के कनेक्शन, कुछ लोग बोलेंगे लेकिन सर अगर पढ़ेंगे तभी तो फैक्ट्रियों में काम करेंगे, वो बहुत ज्यादा इनडायरेक्ट कनेक्शन है। ऐसे तो फिर आप बोलो फिर सांस लेंगे तभी तो फैक्ट्री में काम करेंगे, तो हवा भी टर्शरी सेक्टर है। लेकिन ये ये लॉजिक नहीं है। डायरेक्टली मेरा आपको पढ़ाने का कोई सीधा एम ये नहीं है कि आप जाके किसी फैक्ट्री में उत्पादन करो, मेरा ये बिल्कुल लक्ष्य नहीं है। ठीक है, मैं मैं एक स्वतंत्र उत्पादन कर रहा हूं, मैं आपको इकोनॉमिक्स सिखा रहा हूं, आपको उसका जो करना है करो यार, ठीक है, कुछ मत करो आप उस इकोनॉमिक्स का, भूल जाओ अगले दिन, मुझे क्या फर्क पड़ता है। बात समझ रहे हो कि नहीं? ऐसे ही डॉक्टर, डॉक्टर जो है वो किसी कंपनी या किसी खेत की मदद थोड़ा ना कर रहा है आपका इलाज करके। वकील, ठीक है, नाई आपके बाल काट रहा है, बाल काट के आपको किसी फैक्ट्री के लिए आपको तैयार कर रहा है क्या वो, या किसी खेत के लिए तैयार कर रहा है? तो बहुत सारे ऐसे स्वतंत्र पेशे होते हैं जो आपको कई प्रकार की सेवाएं देते हैं। बात समझ रहे हो कि नहीं भाई? ये ये लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? इसके अलावा आईटी पे आधारित सर्विस है, inter cafe, internet cafe, ATM booth, call centre, software company, ये सारी चीजें क्या कर रही हैं? ये सारी चीजें अपने आप में स्वतंत्र सेवा का उत्पादन भी कर रही हैं। तो ये याद रखिएगा, ये बड़ी पुरानी परिभाषा है। पहले हम यही कहते थे, जब मैं कभी पढ़ता था तो हम यही पढ़ते थे कि प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र, क्षेत्र का सहयोग करती हैं, लेकिन अब इसको परिवर्तित किया गया है, इसमें स्वतंत्र सेवा उत्पादन भी हो सकता है। स्वतंत्र सेवा उत्पादन भी संभव है।
जिसका प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र से कोई लेना देना ना हो, कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मेरा काम है इकोनॉमिक्स पढ़ाना, मैं इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं, उसको पढ़ के आप कहीं नौकरी करो ना करो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं वो मैं पूछूंगा भी नहीं आपसे कि इसको पढ़ के आप कहां नौकरी कर रहे हो, ये मेरा लक्ष्य भी नहीं है। ये बात क्लियर हो गई? तो ये आपका हो गया तृतीय क्षेत्र। इन तीनों का फर्क समझ में आया कि नहीं आया? इन तीनों का फर्क समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा, ये वाली एक्टिविटी मैं चाहता हूं कि हम लोग साथ में करें। आमतौर पे एनसीईआरटी की एक्टिविटीज जो है बड़ी बच्चों वाली होती हैं, तो मैं अक्सर उनको छोड़ देता हूं। ये वाली एक्टिविटी अच्छी है जो आपको एक इंटरडिपेंडेंस जो है, आंतरिक पारस्परिक जो इनकी एक दूसरे पर निर्भरता है उसको समझाएगी। तो ये वाली एक्टिविटी हम लोग करके देखते हैं कि आर्थिक, अब देखिए ये तीन चार केस इन्होंने दिए हैं तो आपको समझ में आएगा कि सब कुछ एक दूसरे पर निर्भर है। इनका जो संबंध है वो कोई लीनियर नहीं है। देखिए इसमें दो चीजें हैं समझने वाली। पहली तो कोई भी गतिविधि आपको ऐसी नहीं मिलेगी जो पूरी तरह से प्राथमिक हो। जैसा आपको मैंने बताया, आप खेती भी करते हो तो उसमें आप इंडस्ट्री में बनी हुई बहुत सारी चीजें प्रयोग करते हो, वो आपकी द्वितीयक हो गई। तो प्राथमिक क्षेत्र में द्वितीयक क्षेत्र मदद करता है। द्वितीयक के लिए तो प्राथमिक कच्चा माल है ही है, ये बात सही है कि नहीं है? तृतीयक क्षेत्र इन सब की मदद करता है। लेकिन आप इस बात को समझ पा रहे हो कि नहीं? देखो अगर मैं इसको ऐसे बनाऊं, मान लो ये प्राथमिक है, ये द्वितीयक है और ये तृतीयक है। तो कोई ऐसा नहीं है कि तृतीयक द्वितीयक पर निर्भर है, द्वितीयक प्राथमिक पर निर्भर है, सभी एक दूसरे पर निर्भर हैं। प्राथमिक क्षेत्र द्वितीयक को क्या दे रहा है? कच्चा माल दे रहा है, यह बात तो हम जानते हैं। लेकिन द्वितीयक क्षेत्र भी तो प्राथमिक क्षेत्र को औजार दे रहा है। भाई खेती करोगे, हल लगेगा कि नहीं लगेगा? ट्रैक्टर लगेगा कि नहीं लगेगा? वो द्वितीय क्षेत्र से आएगा कि नहीं आएगा? बात समझ रहे हो? तो इंटरडिपेंडेंस है बेटा, इसको याद रखिए। ऐसा नहीं कि ये इस पे निर्भर है, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, सब निर्भर हैं। तृतीय क्षेत्र, अरे भाई दूर संचार तो सबको चाहिए, बिना फोन के बिना इंटरनेट के कोई फैक्ट्री चलती है? ये दूर संचार तो आपको चाहिए ही चाहिए कि नहीं चाहिए? इसके अलावा और क्या देगा ये तृतीय क्षेत्र? इसके अलावा द्वितीय क्षेत्र क्या देगा? अरे भाई दूर संचार के लिए मोबाइल फोन का डिवाइस भी तो चाहिए। तो जो यंत्र हैं, यंत्र कहां से आएंगे? द्वितीय क्षेत्र से ही आएंगे। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो ये लॉजिक समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? बिल्कुल भी इस लॉजिक को समझिए। तो ये क्या है? ये इंटरडिपेंडेंस है। ये सब क्या है? परस्पर निर्भर हैं। कोई भी सेक्टर ये नहीं कह सकता कि मैं दूसरे सेक्टर से बिल्कुल भी कनेक्टेड ही नहीं हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, दूसरा सेक्टर बंद हो जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं इंपॉर्टेंट हूं, दूसरा इंपॉर्टेंट नहीं है, यह कोई सेक्टर नहीं कह सकता तीनों में से। कैसे? अब देखिए आपकी किताब में उसके लिए छोटी सी एक्सरसाइज दी है, वही कर पाएंगे आज, क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर था तो यह करना जरूरी है। कल्पना करें यदि किसान किसी चीनी मिल को गन्ना बेचने से इंकार कर दे। किसान ने चीनी मिल को बोल दिया नहीं दूंगा तुम्हें गन्ना, जाओ। किसान क्या है? प्राथमिक। चीनी मिल क्या है? द्वितीयक। चीनी मिल बंद हो गई।
यानी कि द्वितीयक प्राथमिक पर निर्भर है। समझ में आ गया? द्वितीयक जो है प्राथमिक पर निर्भर है। अगले एग्जाम्पल पे चलते हैं। यदि कंपनियाँ भारतीय बाजार से कपास, थोड़ा जूम कर लेता हूँ, कंपनियाँ भारतीय बाजार से कपास नहीं खरीदती और अन्य देशों से कपास आयात करने का निर्णय करती हैं तो कपास की खेती का क्या होगा? कंपनी कहती है कि भारत के किसानों से हम कपास खरीदेंगे ही नहीं, तो कपास की खेती बर्बाद हो जाएगी। भारत में कपास की खेती कम लाभकारी रह जाएगी और किसान अन्य फसलों की तरह उन्मुख नहीं होते हैं तो वो दिवालिया हो जाएँगे। तो द्वितीय क्षेत्र प्राथमिक को प्रभावित कर रहा है, यह यहां पे क्लासिक एग्जांपल है। अगला चले तो हमने पहले वाले में क्या देखा था? प्राथमिक द्वितीयक को बर्बाद कर सकता है, यहां पे देखा द्वितीयक प्राथमिक को बर्बाद कर सकता है। किसान ट्रैक्टर, पंपसेट, बिजली, कीटनाशक और उर्वरक जैसी वस्तुएँ खरीदते हैं। कल्पना करें यदि उर्वरकों और पंप सेटों की कीमत बढ़ जाएगी तो क्या होगा? खेती पे लागत बढ़ जाएगी और किसानों का लाभ कम होगा। तो द्वितीय क्षेत्र में जो आप उत्पादन कर रहे हो अगर वो बहुत महँगे हो जाए तो किसान की दिक्कत होगी कि नहीं होगी? अरे भैया, आप पंप सेट खरीदने जाते थे, पहले मिलता था पचास हजार का, अब मिलता है एक लाख का, तो आपकी खेती की लागत बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? तो आपके लिए खेती करना मुश्किल हो जाएगा। यह बात क्लियर हो गई। औद्योगिक और सेवा क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों को भोजन की आवश्यकता होती है। कल्पना करें कि यदि ट्रांसपोर्टरों ने हड़ताल कर दी है और ग्रामीण क्षेत्रों से सब्जियाँ, दूध इत्यादि ले जाने से इनकार कर दिया तो क्या होगा? शहरी क्षेत्रों में भोजन की कमी हो जाएगी और किसान अपने उत्पाद बेचने में असमर्थ होगा। आपको लगता है जी मैं तो टर्शरी सेक्टर में काम करता हूँ, मुझे कोई मतलब नहीं, मैं तो दिल्ली में रहता हूँ, बॉम्बे में रहता हूँ, बैंगलोर में रहता हूँ, बड़े शहर में रहता हूँ, गाँव देहात में क्या हो रहा है मुझे क्या मतलब। लेकिन ट्रांसपोर्टर जो है, जो सामान लेके आता है, आपके शहर में थोड़ा ना सब्जी पैदा होती है, सब्जियाँ कहाँ से आती हैं? पास के गाँव से आती है। अगर जो ट्रांसपोर्टर गाँव से सब्जी लेकर आपके शहर में आ रहा है, उसने कह दिया मैं नहीं लाऊँगा, सब्जी आएगी आपके शहर में? ढंग का खाना मिलेगा आपको? दूध आएगा आपके शहर में? दूध कहाँ से आएगा आपके यहाँ? थोड़ा ना आपके दिल्ली में कोई बहुत बड़े डेयरी फार्म खुले हुए हैं, आसपास की जगहों पे डेयरी फार्म है जहाँ पे जगह ज्यादा है, वहाँ से दूध आता है आपके शहर में। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो ये पार, तो इसमें क्या होगा, टर्शरी सेक्टर से दूसरे टर्शरी सेक्टर पे नुकसान पड़ेगा और सेकेंडरी सेक्टर पे नुकसान पड़ेगा और किसान बर्बाद होगा अलग। भाई जो किसान है जो डेयरी उत्पादन कर रहा है वो अपना दूध बेचना चाहता है पर बिक ही नहीं रहा, जो शहर में रहने वाला व्यक्ति है उसको दूध चाहिए उसको मिल नहीं रहा। तो फर्क समझ रहे हो? तो ये सारी चीजें होंगी। तृतीय क्षेत्र जो है वो द्वितीय क्षेत्र को भी प्रभावित कर सकता है, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बात है। तो बात वही है जो मैंने यहाँ पर लिखी कि सारे सेक्टर एक दूसरे को प्रभावित कर सकते हैं। जब तृतीयक का क्या है, प्राथमिक क्षेत्र तृतीयक के लिए भी माल प्रदान कर सकता है और तृतीय क्षेत्र जो है वो प्राथमिक को परिवहन दे सकता है।
हर क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर है, एक ये सब मिलकर ही अर्थव्यवस्था बनते हैं। ठीक है भाई, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। आज यही रुकेंगे, आने वाले चैप्टर में इस चैप्टर को, आने वाली क्लास में इस चैप्टर को आगे बढ़ेंगे। तो भाई लॉन्ग टर्म बैच 16 तारीख से शुरू हो रहा है सुबह 8 बजे से 15 तारीख तक आपको जो है डबल वैलिडिटी का लाभ मिलेगा। 2026 वाला कोर्स 4 साल के लिए वैलिड रहेगा, 27 वाला कोर्स 5 साल के लिए वैलिड रहेगा, याद रखिएगा। 29 और पैंतीस हजार रुपए के हैं क्रमशः। तो अगर आप प्रतिदिन प्रति माह कॉस्ट निकालेंगे तो प्रति माह 600 रुपए से भी कम कीमत में आपकी UPSC की पूरी तैयारी हो जाएगी। AJLIVE कोड लगा के आप आज ही जुड़ सकते हैं। और अगर आप 2025 में एग्जाम देने का सोच रहे हैं तो हमारा ये Pratigya+ बैच जो है ये आपके लिए है। ये 19 तारीख को सुबह 8 बजे शुरू हो रहा है, 21,500 में आपको मिल जाएगा अगर आप AJLIVE कोड लगाएंगे। तो अपनी पसंद के कोर्स से आज ही जुड़िए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।